कि हलो फ्रेंड्स मैं हूँ साजिद और आप देख रहे हैं सीपी ट्रेनिंग चैनल हमने पिछले क्लास में देखे थे कि फोल्डर और फाइल को किस तरह चुपाते हैं ठीक है आज हम लोग जानेंगे कि पूरे आइकॉन पूरा डेक्ष्टॉफ का आइकॉन को किस तरह चुपाया जाता है ठीक है तो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले राइट किलिक करेंगे और यहां व्यू के अंदर सो डेक्ष्टॉफ आइकन इसे अंचेक कर देंगे देन यह आपका आइकन हाइड हो जाएगा अगर हम टाक्स बार को भी चिपा न जाहते हैं तो हम टाक्स बार को भी चिपा सकते हैं राइट किलिक करके टाक्सबर पर प्रोपर्टीज में जाएंगे और यहां से हाइड टाक्सपार आपका टाक्सबर भी छिप गया है तो इस तरह से हम छिपा सकते हैं अपने आइकॉन को अगर फिर से लाना हो तो हम फिर राइट किलिक करेंगे और व्यूं के अंदर और इससे अगर फिर से लाना है तो इस पर राइट किलिक करेंगे और प्रोपर्टीज और यहां से हीडेन आउटो हीडेन टाक्सबर को अंचेक कर देंगे यह था मेरा वीडियो थैंक्स फॉर वाचिंग